प्यारे विद्यार्थियों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा दसवीं की पुस्तक क्षितिज भाग दो में संकलित जो कविता है आत्मकथ्य, इसकी व्याख्या करेंगे। इसके कवि श्री जयशंकर प्रसाद जी हैं, जो कि छायावादी कवि हैं। ये कविता उन्होंने किस प्रकार लिखी, क्यों लिखी, इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा कि एक बार कवि कवि को मुंशी प्रेमचंद जी ने आग्रह किया था कि उनकी पत्रिका हंस में वो उनकी आत्मकथा छपवाना चाहते थे, छापना चाहते थे, लेकिन श्री जयशंकर प्रसाद जी ने उनको कहा, उन्होंने बताया कि जीवन में उनके ऐसे कुछ विशेष नहीं है जो दूसरों को दे सके, इसलिए उन्होंने अपनी आत्मकथा नहीं लिखी और एक कविता के माध्यम से आत्मकथ्य अपने जीवन के बारे में कुछ उनको बताना चाहा कि उनके जीवन में ऐसा कुछ नहीं है जो दूसरों को रस दे सके, दूसरों को जीवन में खुशी दे सके। तो इस कारण उन्होंने एक कविता आत्मकथ्य लिखी। अब इसकी व्याख्या करते हैं। प्रथम पंक्ति है, मधुप गुनगुना कर कह जाता कौन कहानी है अपनी। मधुप का यहाँ अर्थ है मन रूपी भंवरा। कि कवि कह रहे हैं कि उनका जो जीवन है और उनके जीवन में उनका जो मन रूपी भंवरा है, वह ऐसी कौन सी कहानी अपनी कहे कि जिससे, जिस कहानी को देख करके किसी दूसरे को सुख मिल सके। कवि कह रहा है कि उसका मन रूपी भंवरा कौन सी कहानी अपनी कहे जिससे दूसरों को सुख मिले। कहने का भाव कि कवि के जीवन में ऐसा कुछ विशेष नहीं है जिसे जानकर दूसरा सुखी हो। लेकिन आगे कवि इतना अवश्य कहता है कि मुरझाकर गिर रही पत्तियां देखो कि कितनी आज घनी, कि उनके जीवन रूपी जो उपवन है उसमें बहुत अधिक पत्तियां मुरझाकर झड़ रही हैं। कहने का भाव क्या है, पत्तियों का अर्थ दूसरा लें तो इच्छाएं और आकांक्षाएं, कि उनके जीवन में बहुत सारी इच्छाएं और आकांक्षाएं थी जो कि पूरी नहीं हुई। जिस प्रकार उपवन में कोई पौधा और उसकी पत्तियां झड़ करके नष्ट हो जाती है, उसी प्रकार उनके जीवन में जो इच्छाएं और आकांक्षाएं थी वो पूरी नहीं हुई और वो जीवन में वहीं समाप्त हो गई। तो कवि का यहाँ जो भाव है, स्वर है, वो निराशा से भरा हुआ है कि उन्होंने अपने जीवन में दुख और पीड़ा रूपी जो मुरझाई पत्तियाँ दिखाई देती है, उनके जीवन में कुछ विशेष नहीं हुआ है।
नेक्स्ट, इस गंभीर अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास। अनंत नीलिमा का अर्थ होता है अंतहीन विस्तार, असंख्य जिसकी कोई गणना न की जा सके, जो अगणनीय हो। तो आगे कवि कह रहा है कि जो हमारा जीवन का जो अंतहीन गंभीर विस्तार है, इसमें असंख्य इतिहास रचे जाते हैं कि हमारे जीवन का जो अंतहीन विस्तार है, अंतहीन गंभीर विस्तार है, इसमें जीवन के असंख्य इतिहास रचे जाते हैं। असंख्य इतिहास हम किसको कह सकते हैं कि प्रतिदिन हमारे जीवन में हमारे मन में न जानो कितनी भावनाएं उत्पन्न होती हैं, वो भावनाएं आती हैं जाती हैं, पूरी होना न होना ये हमारे हाथ की बात नहीं। इसी प्रकार हमारे जीवन में असंख्य इतिहास लिखे जाते हैं। तो यह लोग करते रहते अपना व्यंग्य मलिन उपवास। जो असंख्य इतिहास है, वे जो पीड़ाएं हैं वो बार बार हमारा कवि कह रहा है कि मेरा व्यंग्य मलिन उपहास, कि मेरा मेरे मेरी पीड़ा व्यंग्य करती रहती है, मेरा उपहास उड़ाती रहती है। क्यों? क्योंकि वो इच्छाएं आकांक्षाएं पूरी नहीं होती, और जब पूरी नहीं होती तो वही इच्छाएं और आकांक्षाएं हमारा उपहास उड़ाती रहती है, मेरा उपहास उड़ाती रहती है, और कभी चाह कर भी उसमें कुछ नहीं कर पाता और उन सबके सामने कभी विवश रहता है। आगे कवि कह रहा है, तब भी कहते हो कह डालो दुर्बलता अपनी बीती। दुर्बलता होता कमजोरी। कवि कह रहा है कि मेरे जीवन में ऐसा कुछ विशेष नहीं है, अभाव ही अभाव है। अब भी तुम कह रहे हो कि मैं अपनी जो दुर्बलता है, अपनी कमजोरी है, अपने भीतर जो बीता हुआ समय है, अपनी कमजोरी है जो मैं दूसरों को बताना नहीं चाहता। ये इस, इस पर भी तुम कह रहे हो कि मैं अपनी कमजोरियां तुम्हें बता दूं। तुम सुनकर सुख पाओगे, देखोगे गागरीति। कवि कह रहा है कि मेरे जीवन में ऐसा कोई विशेष नहीं है, और जब मैं अपनी दुर्बलताएं और कमजोरियां तुमको कहूँगा तो ये तुमको इसको सुनकर क्या सुख पाओगे। और जब तुम मेरे जीवन को करीबी से देखोगे तो यह गागर रीति के समान है। कहने का भाव यह खाली घड़ा है, ऐसा ऐसा मनुष्य में कोई भाव नहीं है कि मेरा जीवन बिल्कुल खाली है, और इस खाली जीवन को देख करके तुम क्या सुख पाओगे। आगे, किंतु कहीं ऐसा न हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो। आगे कवि कह रहा है कि जब मेरे जीवन की कथा तुम सुनोगे, दुखपूर्ण कथा तुम सुनोगे, तो उस कथा को सुन करके तुम यह न समझने लगा लगना कि जो जीवन रूपी खाली करने वाले तुम ही हो। तो कवि इस अपनी बातों को समझा रहा है कि हमारे जो मित्र होते हैं, हमारे जो करीबी होते हैं, वही हमारे जीवन को खाली कर देते हैं। उन्हीं के साथ लगता हुआ मनुष्य सारा दिन उन्हीं के प्रेम में, उन्हीं के कार्यों में लगा अपना जीवन समाप्त कर देता है। इसलिए यहाँ कवि जयशंकर प्रसाद जी कह रहे हैं कि जब तुम इस मेरे जीवन को करीबी से देखोगे तो मेरा जीवन रूपी गागर खाली करने वाले अपने आप को ही समझोगे, ये सब अपने आप को ही समझोगे। मेरा रस अपने भरने वाले, कि मेरे जीवन का जो भाव का जो रस है तुमने अपने आप में भर लिया है। कहने का भाव क्या, कवि कह रहा है कि मेरे जो करीबी मित्र दोस्त हैं, इन्होंने मेरे जीवन को अपने, मेरे जीवन के भावों को, रसों को अपने में भर लिया है।
यह विडंबना विडंबना होती है निराशा, उपहास का विषय। कि उपहास का विषय है कि ये हँसी का विषय है कि अरे सरलते कि अरे सरल मन वालों, कवि अपने मित्रों से कह रहा है कि अरे सर, अरे सरलते कि अरे सरल मन वालों, ये उपहास का विषय है विषय है। तेरी हँसी उड़ाऊं मैं कि मैं तुम्हारी हँसी उड़ा रहा हूँ, तुम्हारा मज़ाक उड़ा रहा हूँ, तुम्हें तुम्हारे सामने अपनी पीड़ा प्रकट कर रहा हूँ। भूले अपनी या प्रवंचना औरों की दिखलाऊं मैं। आगे कवि कह रहा है कि मैंने जीवन में जो भूलें की हैं या प्रवंचना प्रवंचना धोखा और जो धोखे खाए हैं औरों को दिखलाऊं मैं मैं दूसरों को अपनी भूलें और धोखा किस तरह दिखलाऊं? कि मैंने जीवन में बहुत सारी भूलें की, गलतियाँ की हैं, दूसरे द्वारा धोखे खाया है, इन धोखों को प्रकट क्यों करे? यानी कवि अपनी बात को दूसरों के सामने प्रकट करना नहीं चाहता। उज्ज्वल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की। आगे कवि कह रहे हैं कि उसके जीवन में भी मधुर चांदनी रातों की मीठी स्मृतियाँ, मीठी यादें हैं, उज्ज्वल गाथाएँ हैं। उज्ज्वल गाथाएँ होता है सुख का समय। कि वह उन उज्ज्वल गाथाओं को, मधुर चांदनी रातों की मीठी यादों को क्यों प्रकट करे और किसके सामने प्रकट करे? अरे खिलखिलाकर हंसने वाली उन बातों की कि जिन मधुर स्मृतियों में कवि खिलखिलाकर हंसा था, मीठी मीठी बातों में डूबा था, उसका हृदय प्रसन्नता से भरा हुआ था, वह उन मधुर स्मृतियों को अपने निजी क्षणों को दूसरों को बताना नहीं चाहता। तो यही बात कवि प्रथम दो पद्यांश में कह रहा है। तो और तीसरे में आज हम व्याख्या करेंगे तीसरे और चौथे की। तो प्यारे विद्यार्थियों, पहले दो में कवि ने बताया कि उसके जीवन में ऐसा कुछ विशेष नहीं हो जो दूसरों को बता सके और उसका जीवन वह अभावों से भरा हुआ है, कवि का जो स्वर निराशा से भरा हुआ है। और आगे कवि क्या कह रहा है कि मिला कहाँ वह सुख जिसको मैं स्वप्न देखकर जाग गया। कवि कह रहा है कि उसके जीवन में उसे कभी सुख की प्राप्ति नहीं हुई। वह सपने में जिस सुख को अनुभव करना चाहता था, जिस सुख को प्राप्त करना चाहता था, वह सुख भी उसे प्राप्त नहीं हुआ। और वह जो सुख है, आलिंगन में आते आते मुस्कुरा कर जो भाग गया। कि स्वप्ने में जिस सुख को प्राप्त करना चाहता था, जिस सुख को आलिंगन करना चाहता था, वह सुख भी धीरे से दूर से ही मुस्कुराकर उससे दूर चला गया, उसे प्राप्त नहीं हुआ। तो कहने का भाव क्या है? कवि जिस सुख को स्वप्न में प्राप्त करना चाहता था, वह सुख भी कवि को प्राप्त नहीं हुआ। आगे, जिसके अरुण कपोलों की मत वाली सुंदर छाया में अनुरागनी उषा लेती थी निज सुहाग मधुमाया में।
अरुण कपोल यानी लाल लाल गाल, मतवाली सुंदर छाया यानी मस्ती भरी उस सुख की छाँव। और अनुरागनी उषा लेती थी। अनुरागनी होती है प्रेम भरी उषा मैंने होती है सुबह। भी कवि का जो स्वप्न का सुख का जो आधार था, वह अपार सुंदर और मोहक था और उसी सुख की जिसके अरुण कपोलों की मतवाली सुंदर छाया में, कि जिस लाल लाल गुलाबी गालों की मस्ती भरी छाया में कवि की सुबह होती थी, कवि की जो प्रेम भरी सुबह होती थी, कवि उसी सुबह में, उसी मस्ती में मस्त रहता था। कहने का भाव क्या है कि जिस सुख की जो लाल लाल गुलाबी की मस्त भरी छाँव में उसकी कवि की प्रेम भरी सुबह अपने सुहाग की मिठास था उसमें प्रकट लेकर प्रकट होती थी, उसके जीवन में उसी सुख को वो उसकी गालों को प्रातःकाल लाल सुबह विद्यमान थी। यानी कहने की बात क्या है, जो कवि स्वप्न में सुख चाह रहा था, उसी सुख को वो लेकर के, उसी सुख की अपने मन में लेकर के सुबह उठता है, जगता है। उसकी स्मृति पाथे बनिया थके पंथिक की पंथा की। जो सुख कवि लेना चाहता है, जिससे सुख प्राप्त करना चाहता है, जिस स्वप्न में जो सुख प्राप्त करना चाहता है, उसी सुख की स्मृति यानी यादें पाथेय बनी, सहारा बनी है। आज कवि कह रहा है कि उसी सुख की जो स्मृति है, यादें हैं, कवि का सहारा बनी है थके पंथी की पंथा की। जो कवि जो चलता चलता अपने जीवन में थक गया है, उसके रास्ते की थकान उसकी यादें ही कम करती है। कहने का भाव क्या है कि जीवन की लंबी राह पर चलते हुए थक कर चूर हुए कवि रूपी यात्री की स्मृतियों में केवल एकमात्र वही सहारा है और उसी की यादें उसकी कुछ थकान कम करना चाहती है और उसके जीवन का कोई आधार नहीं है। उस सुख, वो सुख ही कवि के जीवन का आधार है। जीवन को उधेड़ कर देखोगे क्यों मेरी कंथा को। आगे कवि कहता है कि वह पूछता है, क्या उसके अंतर्मन में जो गुदड़ी, अंतर्मन रूपी गुदड़ी की सिलाई को उधेड़ करके उस छुपे रहस्य उस छुपे रहस्य को आप क्यों देखना चाहोगे कि मेरा जो जीवन है, जो जीवन की सीवन मैंने होता है सिलाई और कंथा मैंने यहाँ गुदड़ी होता है, और लेकिन यहाँ पर अपनी भीतर की अंतर्मन की कथा हम इससे जोड़ते हैं कि कवि कहता है जो मेरे भीतर के अंतर्मन की जो कथा है उसको उधेड़ करके तुम क्यों देखना चाहते हो। कहने का भाव क्या है, कवि उस रहस्य को अपने भीतर ही संभाल कर रखना चाहता है, वह दूसरे के सामने व्यक्त करना नहीं चाहता। अब लास्ट जो पद्यांश है, छोटे से जीवन की कैसी बड़ी कथाएँ आज कहूँ। आगे कवि कह रहा है कि मेरा जो जीवन है बहुत छोटा सा है, उसमें कोई विशेष बड़ी कथाएँ उसमें नहीं हैं।
वह सुखों से रहित है, इसलिए उससे संबंधित बड़ी बड़ी कहानियाँ वह आज आपको किस प्रकार के सुनाए। छोटे से जीवन की कैसी बड़ी कथाएँ आज कहूँ कि कवि का जो जीवन है वह बिल्कुल छोटा सा है और सुखों से रहित है, उसमें कोई बड़ा नहीं है और बड़ी कथाएँ इसकी नहीं कह सकता, नहीं बता सकता। क्या यह अच्छा नहीं है कि औरों की सुनता मैं मौन रहूँ? आगे कवि कह रहा है कि वह अपनी कहानी सुनाने की अपेक्षा, अपने जीवन के बारे में बताने की अपेक्षा ऐसा न करे कि वह दूसरों की बातें सुनते रहे, दूसरों की कहानियाँ सुनना अच्छा मानता है, उनको पसंद करता है और कहता है कि मैं स्वयं के बारे में मौन रहूँ। यानी अपनी कहानियाँ वो सुनाना नहीं चाहता, अपने बारे में मौन रहना चाहता है। वो कहता है कि मैं स्वयं मौन रहूँ और दूसरों की कहानियाँ सुनना चाहता हूँ। सुनकर क्या तुम भला करोगे मेरी भोली आत्मकथा, अभी समय भी नहीं है, थकी सोई है मेरी मौन व्यथा। आगे कवि कह रहा है कि मेरे जो जीवन है, इसकी जो भोली भाली जो आत्मकथा है, इसको सुन करके तुम क्या करना चाहते हो। कहने के भाव उसकी जो जीवन है वो बिल्कुल सादा है, उसकी जो जीवनी है वो भोली भाली है, उसमें कुछ विशेष आकर्षण नहीं है, इसको वो कहना नहीं चाहता। इसलिए कवि कह रहा है कि मेरी इस भोली भाली आत्मकथा को तुम सुन करके क्या करोगे, अभी उसका समय नहीं है। कहने का भाव कि अभी उसका उचित समय नहीं हुई है। थकी सोई है मोरी मौन व्यथा, कि जो मेरे भीतरी पीड़ा है, व्यथा में होता है पीड़ा, कि उसके भीतर में जो पीड़ा है वो थकी हुई है, वो सो रही है, उसके अनुकूल अभी समय नहीं है, इसलिए उसकी मौन पीड़ा को अभी थकी हारी सो रही है, उसी को मन में छिपा रहने दे, दूसरों को न बताए और उचित समय आने पर, अनुकूल परिस्थिति आने पर वो दूसरों को बताना चाहता है। और इस समय कवि अपने किसी भी दुख को प्रकट करना नहीं चाहता, अपने जीवन की किसी विशेष कहानी को, विशेष संवादों को दूसरों को कहना नहीं चाहता। यही है आत्मकथ्य कविता की पूरी व्याख्या। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।